है नमसकार मैं आरिट तेमछ रहा का आज कहा एकलेट्प्स सूरी पफित लूंर एकलेपस यानि सुरी ग़रान हर चंड गरांग तो पहले हम सब्फ सब्सक्राइक बात कर लेते कि टोव ही कि चंड है तो बहुत जब की रजुन जिब्छली गरीशधिमत इस लुफ यहीं और उना उनमाल हो प्रियों और उसका आधाबाग आधि-वह होता है हमा इसके आधाबा कि प्रित्वी तो में छुरू है तो तो यह जी जब इसका आदा भाग चमकता है जो हर महीने होता है तो हम इसे कहते हैं पूर निमा ते रहा है ठीक है पूर निमा मनदब आपका फूल मून है ठीक है करें वह हर महीने आता है महीने एक लगार जब चंद्रमा का पूरा आदा भाग हमें हैं चमकता हुआ दिखाई देता है तो हम इसे करते हैं फुल मुन इस समय चंद्रमा पुरी तरिकर चमग रहा है और प्रिद्री दिख रहा है इसी एक बाधा उत्पन हो जाए मतलब इसी पर गरहन लग जाए इसकी बीच में जो इसकी रोशनी पर रही है प्रिद्री आ गया या प्रिदी का इस पर स्टाहिए पढ़ने लागा तो परिक्रमा कर रहा है अब इसी क्रम में कभी तो यह अपोजित होगा और कभी यह बीच में सन और प्रिथ की वी आ जाएगा तो जब यह बीच में आ जाएगा तो में इसे सुरीय प्राण करेंगे अब जब यह सिति होगी इसका आधा भाग यह बहुत चमक रहा था अब इस तरफ है यह बादा भाग जो हमें यहां पर दीख रहा था अब इस पर अधेरा हो गया है इसके पहले वारे क्लास में कि इसका आधा भाग क्यों दिखता है और आधा भाग इसका नहीं देखते हैं कि इस इस्थितिक आहिए my अधेर लिए यहां मावस्या थालिए आए यह शुद्ध करें तो आधेर थे यहां में अधेर यह यहां जी यह यह अधेर कि अब इसको यहां से आने यहां तक पंदर्र दिन का समय लगता है आए दिखाता है कैसे पृणुगा की दिन यह अभूरा चांड हमें पूरे चांड तो जैसे यह अपने पत्ध पर करने करम में आगे बढ़े Five वैसे वैसे इसका एरिया हमें कम होता जाएगा तो अब यह पार्ट हमाला छुप गया ध्यान रखिए यह उपर का हिस्सा है यह छुप गया क्योंकि जब यह उपर आएगा सपोस्थ हम यहां खड़े हैं हमने यह चांद करेका तो आप चांद के पुरा देख अब जैसे जैस इसका ब्राइटर पार्ट छुपता जाता है ठीक कि यहां तक छुप गया है फिर जैसे यहां आया सिर्फ हमें कितना दिखा यहां पर आते गयद होगे इसमें 15 दिन लगते हैं अब इस चांद कर अपने दिमाग में कि हमें चल्दमाप पहले दिखता है बिल्कूर गोज सा चंद्र आगे बढ़ता है तो हमें कैसा दिता है तो उसका कुछ बाग इसके अब होता है अब इस कंडिसन में जब पुर्णिवा की रात है तो क्यों हो रहा है क्योंकि सुर्य की गिरंट चंदर्मा के आदे बागप पढ़ाता है और हम प्रिधिवी से रेफलेक्ट हो रहा है यह चीज ना पढ़े और इसके बीच में प्रिधिवी आ जाए तो हम इसे कहते हैं कि यह चंदर्गरांट हो गया है यह हमारी कवाएं होई तो आप आए बात ह प्रिधिवी का परिक्रमा हर महीने करता है तो चंदर्गरांट और सुर्य करांट तो हर महीने होना चाहिए क्योंकि महीने में एक बार यह प्रिधिवी स्केस्ट सामने आ जाएगी और महीने में चंदर्मा एक बार प्रिधिवी के सामने आ जाएगी तोड़ा सा एक्स्पि प्रित्वी सामने आजाएगी तो महिने में चंदगरण वह प्रित्वी और सुरे के पीश में आजाएगी तो इस समय के चंदगरण हो जाना चाहिए पाथ है यह पाथ पांच डिल्ड है मतलब पांच डिली यह वाथ जुका होगा है आप सो समझें यह हमारा प्रित्वी है और चंदगरण का पात है आप मैं इसी थोड़ा ऐसे बनाता हूं कि समय में अभी आपको बोर्ड है तो जाला क्लिए नहीं होगा तो हम इसे यहां समझने कोश्च करते हैं यह पृत्वी है और यह चंदर्वा है हमने जो यह स्थिति मनाई है यह स्थिति पृणिवा के याद पढ़नी है तो चंदर्वा ऐसे हो गया अगर मैं जो आपको बोर करना वहीं ऐसे है अगर यह दिए बराबर सीध में होगा इसकी बिलकुल प्रित्वी तब तो हर मही ने यहां पर होगा तो प्रित्वी इस पर पढदने वाले की नोपे रोप लेगी और चंदर्वा होगा जाएगा फिर जिब ही जैसे ही पिर से अपोजित आएगा तो पर सब्सक्राइब जाएगा लेकर हमने के पाँ जिर इसका पाथ जुका हुआ है ध्यान बेखिए छन्रमा के कछ जुके होने की बात कर रहा है है फर्पेर प्रस्थी अपने रोटेशन पर अपने लेकिन हम पांच जिगी बात कर रहे हैं इसके पाथ की जैसे हमने इसका पाथ को दिखाया यह बिल्कुल सीधने हो गया यह सीधा होगा कि नीचे है अब यह एसे परिकर्मा करना तो यह टिल्ट हो गया ठीक है इसका जुगाओ के अब इसी कर समझे कि मेरा अगर वे सन है और यह मून है अब यहां है तब तो मेरा इस पर रोशनी निकल लग रही है तो इस पर घड़ेगा जैसे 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 जाएगा वैसे जो आपने जो कम होता जाता है जैसे बढ़ा हम यह से इसको देखना है तो इसका इतना इतना चुप गया कि घूं के उपर आरा फिली यहां करता करता है जब यहां पर आता है तब तो इसके अपोजे साइट पे सुरी की पिरन पड़ा रही है लेकिन जो पाट हमें यहां से दिख रहा था उस पर अन्हेरा शाह गया है तो वह हमें नहीं दिख रहा है इस इसको हमने बताया था कि यह 27 दिन में अपने पाथ के पिज़ अब यह यह जुका हो आज अब ऐसे परिक्रवा कर रहा है तो इस हिसाब से अब एक पजल यह बन रहा है कि फिर तो कभी सुरी गरान और चंदर गरांट नहीं होना चाहिए तो इसके लिए पहले हमने चंदर गरांट को जाना कि आए कैसे लागा अब मागे बात करेंगे घ इसमें कुछ important बाते जो पीटी फेक्ट से important है वो मैं अभी नूट रहा हूं यह जब पिर्थवी और चंद्रमा और सुन्य एक रेखा में होते हैं यह जब पिर्थवी और सुन्य एक रेखा में होते हैं तो इसे हम सिजगी कहते हैं प्रित्वी के परिक्रमा करना रायचिस पात में वह बिल्कुल गोल नहीं है एक तो हमने का वह जुका हुआ है लेकिन जुके होने को नहीं पर दिल्गृत्ताकार है मतलब अड़ा कुछ-कुछ सब्सक्रां और क rating आख मिश्भश्ताकार हाने कीक्रम में क्या होगा सब्सक्राइब कि यह प्रतवि के सबसें नजदीक वह đi तो नजदीक वह तो हम से कहेंगे और इसे इंग्रीजिए यहेंगे पेरी जी और विए यूपीस्ट का चांसल सर्थ कुछ भी हो सकता है तो हमें इंग्लिस वो कहता है कि आप कई किसी कोश्चन में कुछ सब्ध कुछ मीनि विश्टिक यह कुछ सब्ध का गलती है तो आप उसका इंग्लिस लेखिए हम इंग्लिस वाले को सही मानेगी तो मैं आपको सचत करोगा कि पेरी जी यानि जब पिर्थवी से चंद्रमा की निकरतम दूरी है तो पेरी जी हो गया और दूसरी स्थित्य होता है अपोजी या एक इसे हम आप भू कहते हैं जब चंद्रमा पिर्थवी से अधित्तम दूरी पर है तो पेरी जी हो गया अब इस चीज को हम आशिक चंद्रगरहन और आशिक विर्ण और टूटल सोलर एकलिप्स और पार्शिल सोलर एकलिप्स में यह चीज काम आएगा यह मैं मैं इता रहा हूं आपको इसे चाहें तो ग्रहन में जेसे लिखा अब ग्रहण में जैसा हम ने लिखा आपकी कंडिशनी इसमें की चेपलों उनका रहा है कैसे कि चंद्रमा पर पढ़ने वाले रोश्न को पिल्थविज़ नोग रहा है तो चंद्रगृन हो गया और प्रिद्विज़ पर पढ़ने वाले सुरे की रोश्न को चंद्रमा रोख रहा है ठीक है अब इस चीज़ में एक बात ध्यांते कि जब भी चंद्रकाहान होगा वो पुल्णिमा के होगा और जब भी capable हम अस्ताइब होगा पुल्य। का ओर सुर्य की बीच में चंद्रमा ऑगया नियुक्हाeln। कि यह मान्दिया माला सुर्य है पिर्थवी है और हमारा चंद्रमा ठीछ है तो इसका आलभार सुली की रोशनी पड़ने से चमक रहा है जैसे से आएगा यहां पर अमारॱ स्याहे जाएगा तो हमने कहा ना कि अब जो इसकी किर्णए इसपर पढ़ रहा था उसके बीस में चं फिर हमने बढ़ा आपो जी और पैली जी जब पैली जी होगातील प्रित्री की ऊंप के याणी जब शुर्द्री गरहुआ है तो आन्शिक हो जाता है और यदि पेरी जी में शुरी गराण लगता है पेरी जी आपोजी यानि जब चंद्रमा और पिर्थिवी के बीच की दूरी अधितम है तब चंद्रगराण होता है तो को तो तो प्रोटल सोलार एकलिप्स होगा या पूंड सुरीगराण होगा जैसे अब इसको यहां समझेंगे यह मान लिए हमारा अपोजी है अब पोजे के कंडिशन में अब इसे तौह समझना है जैसी मेरा फेस है या पिर्थिवी मान में और इसे आप चंद्रमा मानें और संद्र से लाइक आ रहा है अब मैं इसके नजदीक से लोग रहा हूं तो मेरे क कम बाग मेरा कम बाग कवर हो रहा है चाहरे का मंधेरा मिलना है जब नहीं से धूर जाकर के सबस्किक मैं इससे पिर्थिवी के सफरी सन के उपर यह चंद्रमा लगा दूं तब जब उसको छाया बनेगा तो बड़ा बन जाए तो पुरे बाग को और करनेगा ठीक यही और हमें पूर्ड सुले घ्राण होते हुए ऐसा नहीं होता कि दिन है तो पूर्ड राथ हो गया एक ची ध्यान हो लखें वी दिन नहीं होगा हैं दूसरा चीज करण कभी रात में होगा है कि धिरल नहीं कर दिन दो चंदमा दिखता है और रात में और उसकी उछा रहा है तो वह सर पढ़ा दो में नहीं है तो दिन में पढ़ने वाली किरण को चंदमान रोक ले तो सुर्य गराण हो गया अब दिन में पुरी तरिके से अंधियरा नहीं हो जाता है अगर सुर्य गराण है तो सुर्य का 30 का लबल लबा-मान किसे नभी परसन भाद कर देना चैदर बाद वाद तो हमें उसका कॉरोन डिकता है कि एक अग्मूठी के तरफी की एक बन जाता है सुरी पे जिसे हम फाइल आफ रिंग रहते हैं तो कि अगर वह चीज दीश्चल पास अगर होता तो हम ज्यादा उसे अच्छे समय पाते हैं अभी नहीं है तो हमें थोड़ा इमेजिन करना है अगरी चंद्रमा यह सुर्य है और चंद्रमा ने हमें प्रिज्दिस यूदि करा है वह इतना पिख़ा है कि यह धरका वो एक खशुका शुरय हुए तो रचोम इसमें घ्रचक में अनुषिक शुर्यगाण कि और जब इसमें ज्याद कवर कर लिए तो मらい सुर्ण कर,disज्ट्रमा अब देखिए जैसे retrouve इसको बनाया सुले को एक हमने इस्तिती दिखाई और एक पुर्ण सुले ग्रहण दिखाता हूं वो बनेगा ऐसा है कि अब यहां कहीं ऐसा दिखता है तो यहीं आपका को रोना है ठिक कि यहां से एक्सरेव रेज बहुत केज निकलता है इसलिए इसे नंगिया को से देखने से माना किया जाता है यह तो एक बेसे फेक हो गया अब देखिए कि यह जो शैड़ो बन रहा है अगर मैं आनशित चंदरग्रहन की बात करूं अभी कि आनशित चंदरग्रहन में जो डार्कर पार्ट होता है वो कम बनेगा ठीक है तो जो डार्कर पार्ट है उसे हम अंब्रा कहते हैं अंब्रा आपके अब इसे आप याद रखें कि यह क्या है अंब्रा जो शैड़ो बन रहा है सुल्य करहण के समय तो जो डार्कर पार्ट है उसे हम जो अंधेरा वाला अभागे उसे हम अंब्रा करते हैं अच्छा शैड़ो बनेंकी क्रम में आप एक जिए ध्यान रखें कि मैं लाइट को पूरितर के रहाद से रोक दूं तो पूरा तो नेरा हो नहीं जाएगा कुछ यहीं पर उम्री का निशान दिखेगा उसके अलावा कुछ लाइट रोशनी आती रहती है उसे हम शैड़ो बोलते हैं तो जो शैड़ो होता है वो थोड़ा ब्राइटर पार्ट क्योंकि को यहां से वालैंने तो यह कहा जा रहा कि यह चोट सեղ घ्री सकता है और कई जगहों से अपरें सकता है इस माई कि है यह कि जो आमेरी बारा इसभी पारट देखता है कि ये आधा बार्ड है विद्धिर का अधा था प्रिद्धिरी के आधे भाग पर शुरीक रॉषने पड़ती है तो ये बाग को अंदेरा है अध्यरा की कुछ सुलिगणान सब्सक्राइब तो है तो है कि नुम्ब्रा समझ दिया अच्छा हमने इक सी बाप करी थी कि चंद्रमा अपने पाथ पर पिंथिली की परिक्रमा कर रहा है और इसका पाँच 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 दिए जुका हुआ है जिसके बज़े से हर महीने सुर्ण और चद्रण नहीं पड़ता लेकिन दु जैंसे यह है कि यह पठीजिक परिक्रमा कर रहा है शाहते में संट की परिक्रमा कर रहा है छर चक्कर रखा रहा है दलाए को इस चंकि बोललती है थो मिनत आAST यही जभ पूर निवा सब्सक्रादा नोटर्रदा एक रहा जब पूर्णिवार है तो इसके पूर्णिवारें परेज के आप च्राइड त। अब झिप पर लिए जब यह होगा हम वास्तिय राथ में कि जैसे जैसे इस्टिति इसके इस्टिति इस्टिति बदल गई है वैसे वैसे फिर में उड़ी की इस्टिति बदलती है अंधिया कि पिलतिवी पर करक विश्रूवत और मकर रहा पर साल भर सुर्य की लंगोत कर दो को नहीं है प्रिटिवी चुकी होगी है तो कभी यह पार्ट है कभी ऐसे वह जो अब यह कोशिश किया कि यहां पर है और कि पूर लिमा कि दा दिहाई कि यह आपका 21 मार्च की इस्टिवी है कि 21 मार्च यानि विशु है जब विशुवत रेखा पर सुर्य की लंबहुत के इने चमकने का अर्थ क्या है कि सुर्य के पूरे आधे वाग को सुर्य कवार करता है यानि प्रिद्वी के आधे वाग पर सुर्य की किनण पड़ा रही है जब अधे वाग में हमेरा है और आधे वाग में खंडी है विशुवत रेक विशुव में क्या होता है जब सुर्य की लगवत की में विशुवत रेकापड पर सब्सक्राइब तो उससे में क्या समय आधे वाग को प्रिध्वी प्राप्त कर रहा है तो हमने जब यह इस्थिति बताई थी वियूती की जब यह इस्थिति है अब सब्सक्राइब प्रश्पी प्रिज्वी अपने एकस पर घूम रही है अब यह विशुव पीस्थिति में आगे प्रिभी अब चंद्रमा अब आधे वाग को अब ऐसे में चंद्रमा घुमते अगर यहां पड़ गया तो यह चंद्रग्रहण हो जाएगा अब डिपेंड करता है पेरीजी और अपोजी पे अगर अपोजी होगा और चंद्रग्रहण बनेगा तो यह इस और छंद्रग्रहण बन जाएगा चंद्रग्रहण के कंडिशन में अगर कोजी होगा यहां जाएक तो जब चंद ग्रांट पढ़ेगा और अपोजी का अचुछ अगर शूर्य ग्रांट पढ़ गया इस बीच में यह सूरीय परीट्रीवी भीच प्रित्वी विश्व है मतलब प्रित्वी के विचोविश पढ़ रही है अब ऐसे में अगर चंद्रगराण पढ़ गया तो साथ में एपोजी भी है तो चंद्रवाद दूर हो जाएगा हमने पताया ना कि दूर होने के वजए से शैडव कम बनता है तो इसलिए जो चंद्रगराण बनेगा तो आंशिक बनेगा क्योंकि पुछल को सुरी की किन्डे इसको पाल करके बहुत जाएगी तो आंशिक चंद् करेंदे अधा हो फ्रलसूरी गरहन को कि अगर यहां से चंद्रगराण चंद्रुमा पिध्रिवा आने वाले क्रिणों को रोक रहा है तो ज्यादा एा पर फ्रड़ाई दिमाग में अगर पैरिजिये पढ़र रही है और चंद्रगर्ण इसके पास है अब जो में पढ़र रही है मेरे मुझे सद से तो ये कम पाट का सुरत के कम पाट को ढख पा रहा है और कुछ पाट इसका प्रिद्विर बढ़ जा रहा है लाइक तो हम इसे आनशिक सुर्य ग्राण कह देंगे समझना आगे वाद इतनी क्लियर हुई ठीक है यह हमारा अच्छा यह समझा दिये अब जिसको कोई पार्ट या कोई भाग या फूरा विडियो ना समझ में आया हो तो मुझे इपर कमेंट में बताएं क्यूंकि मैंने जो संसादान है उसमें सबसे बेस्ट तरीका ढूंद के समझाने की कोशिश करिये ऐसे में अगरे क्लास अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइप और सब्सक्राइब करें अब नेक्स क्लास में हम इस तर मंडल के ओर जाएंगे पिर दीवी की घुगार्विक इतिहास और इस तर मंडल का विकास पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे ठीक है थैंक्यू